आज हम लोग नल और टंकी का सेकेंड क्लास करेंगे। इससे पहले वाले क्लास में नल और टंकी से वे सारे बेसिक कॉन्सेप्ट और कुछ क्वेश्चन को सोल्व किए थे। आज दोस्तों उससे आगे देखने वाले हैं। तो स्वागत है आप सभी का success class 22 में। चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन है, इसे देखिए। क्वेश्चन कहता है, एक जग में दो छिद्र है। पहला छिद्र जग को पंद्रह मिनट में खाली कर सकता है, दूसरा छिद्र जग को बीस मिनट में खाली कर सकता है। यदि रिसाव एक निश्चित दर से हो रहा है तो दोनों छिद्रों के द्वारा जग कितनी देर में खाली हो जाएगा? क्वेश्चन में दोस्तों आपको पता है कि एक जग में दो छिद्र है, ठीक है। पहला छिद्र जग को पंद्रह मिनट में खाली कर सकता है और दूसरा छिद्र जग को बीस मिनट में खाली कर सकता है। तो यहाँ पर आपको लिखना है बीस। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको निकालना है उस जग की क्षमता है, मतलब वह जग कितना लीटर पानी रख सकता है, ठीक है। इस जग में जो दो छिद्र आपको पता है, पहला छिद्र पंद्रह मिनट में खाली कर सकता है और दूसरा छिद्र जग की पानी को बीस मिनट में खाली कर सकता है। तो आपको दोस्तों सबसे पहले उस जग की कैपेसिटी यानी क्षमता निकालना है कि वह जग कितना लीटर पानी रख सकता है। तो इसके लिए दोस्तों हम लोग पहले क्लास में पढ़ चुके हैं, क्या करते हैं, इस दोनों का लेते हैं एलसीएम, ठीक है। पंद्रह और बीस का एलसीएम आपका हो जाएगा साठ, मतलब आप कह सकते हैं उस जग की क्षमता कितना है, साठ लीटर पानी रखने की क्षमता है। इस साठ लीटर क्षमता वाले जग को पहला छिद्र पंद्रह मिनट में खाली कर देता है। तो आप कह सकते हैं एक मिनट में कितना पानी निकालता होगा पहला छिद्र, चार लीटर पानी निकालता होगा। और दूसरा छिद्र इस साठ लीटर क्षमता वाले जग को बीस मिनट में खाली कर देता है, मतलब दूसरा छिद्र एक मिनट में तीन लीटर पानी निकालता होगा, ठीक है। आप यहाँ से कह सकते हैं एक मिनट में कितना कम हो गया, पहला जग निकालेगा चार लीटर पानी और दूसरा निकालेगा तीन लीटर पानी, तो एक मिनट में टोटल आपका सात लीटर पानी रिसॉर्व हो जाएगा, निकल जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन में आपको बताना क्या है, क्वेश्चन में आपको बताना है कि रिसॉर्व एक निश्चित दर से हो रहा है, तब दोस्तों आपको बताना है कि दोनों छिद्र के द्वारा जग कितना देर में खाली हो जाएगा। तो एक मिनट में कितना कम होगा, सात लीटर पानी निकालेगा और आपको पता है कि जग की क्षमता कितना है, साठ लीटर। साठ लीटर क्षमता पानी रखने की है जग की, और एक मिनट में सात लीटर पानी निकालता है। ये आपका हो जाएगा सत्तो अट्ठे छप्पन चार साठ, ये आपका सेवन, सत्तो अट्ठे छप्पन चार साठ, मतलब एट सही फोर बटा सेवन मिनट का समय लगेगा, ठीक है। हम कह सकते हैं पूरी तरह जग को खाली होने में कितना समय लगेगा, एट सही फोर बटा सेवन मिनट का समय लगेगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा, एट सही फोर बटा सेवन मिनट। तो इस तरह से दोस्तों हम लोग इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करते हैं और इस टाइप के क्वेश्चन को दोस्तों हम लोग पहले क्लास में भी सोल्व कर चुके हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने सेकेंड क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है Pipe ए किसी खाली होद को चौदह घंटे में भर सकता है, Pipe बी के साथ मिलकर यह खाली होद को बारह घंटे में भर सकता है, इसलिए Pipe बी अकेले होद को कितने घंटे में भर सकता है। क्वेश्चन में दोस्तों आपको पता है कि Pipe ए खाली होद को कितना घंटे में भर सकता है, चौदह घंटे में भर सकता है, ठीक है। मतलब अपना काम चौदह घंटे में पूरा कर सकता है।
जब यही Pipe बी के साथ मिल जाता है, ठीक है, आगे क्वेश्चन का है Pipe बी के साथ मिलकर, मतलब यह ए Pipe जो है यह बी के साथ मिल जाता है, मतलब ए और बी मिलकर जब काम करता है तब दोस्तों कितना घंटे में कर देता है, बारह घंटे में कर देता है। यहाँ से आपको क्या करना है, सबसे पहले उस हौद की कैपेसिटी यानी उस हौद की क्षमता निकालना है कि वह हौद कितना लीटर पानी रख सकता है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, इस दोनों का लेते हैं एलसीएम, ठीक है। तो चौदह और बारह के एलसीएम आपका हो जाएगा चौरासी, मतलब उस हौद की कैपेसिटी यानी क्षमता कितना है, चौरासी लीटर पानी रखने की क्षमता है, आप इस तरह से कह सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए अब आपको क्या करना है, अब आपको निकालना है इसका एक मिनट का काम। यहाँ से आप कह सकते हैं Pipe ए जो है अपना काम चौदह घंटे में कर सकता है, मतलब चौरासी लीटर क्षमता वाले हौद को चौदह घंटे में भर सकता है। तो एक घंटा में कितना पानी भरता होगा, छः लीटर पानी भरता होगा। और जब यही Pipe बी के साथ मिल जाता है तो अपना काम बारह घंटे में पूरा कर लेता है, मतलब ए और बी मिलकर बारह घंटे में इस चौरासी लीटर क्षमता वाले हौद को भर देता है। तो एक घंटा में यह कितना भरता होगा, ए और बी सात लीटर पानी भरता होगा। यहाँ पर दोस्तों आप लोगों ने दोनों के एक एक घंटे की काम निकाले, एक घंटे में ए कितना काम करता है और एक घंटे में ए और बी कितना काम करता है। किसी भी दोस्तों नल और टंकी के क्वेश्चन में आपको सबसे पहले यहाँ तक हल करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन को देखना है, क्वेश्चन का क्या रहा है। क्वेश्चन में आपको कह रहा है Pipe बी अकेले खाली हौद को कितने घंटे में भर सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों हम देख सकते हैं ए Pipe जो है एक घंटा में छः लीटर पानी भरता है, लेकिन जब यही ए Pipe बी के साथ मिल जाता है तो एक घंटा में सात लीटर पानी भरता है, मतलब एक लीटर पानी एक्स्ट्रा भरता है। तो आप कह सकते हैं एक लीटर पानी एक्स्ट्रा कौन भरता होगा, बी भरता होगा। यहाँ पर दोस्तों बी कितना पानी भरता है एक घंटा में, एक लीटर पानी भरता है। बी जब दोस्तों एक घंटा में एक लीटर पानी भरता है और आपको पता है कि हौद की क्षमता कितना है, चौरासी लीटर पानी रखने की क्षमता है, और बी एक घंटा में एक लीटर पानी रखता है, तो आपको यहाँ पर चौरासी बट्टा कर देना है वन, ये आपका आ जाएगा चौरासी, मतलब बी को चौरासी घंटा का समय लगेगा पूरा हौद को भरने में, क्योंकि बी एक घंटा में कितना पानी भरता है, एक लीटर पानी भरता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर दोस्तों आपका ए सही हो जाएगा, चौरासी घंटा। क्वेश्चन में दोस्तों यही आपको पता करना था कि Pipe बी अकेले हौद को कितने घंटे में भरेगा, तो Pipe बी अकेले उसे चौरासी घंटे में भरेगा। ऑप्शन नंबर आपका ए सही हो जाएगा, चौरासी घंटा। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने तीसरा क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है एक Pipe एक टंकी को दस घंटे में भर सकता है, परंतु टंकी की तली में एक छेद होने के कारण टंकी पंद्रह घंटे में भरता है। यदि टंकी पूरी तरह से भरी हो तब छेद के कारण टंकी कितनी देर में खाली होगी। पहले टंकी को भरने में दस घंटा का समय लगता था, लेकिन अब टंकी की तली में क्या हो गया, छेद हो गया, जिसके कारण दोस्तों पाँच घंटा अधिक समय लगता है, मतलब पंद्रह घंटा में अब भरा जाता है। तब दोस्तों आपको बताना है कि टंकी अगर पूरी तरह से भरी हो तो छेद के कारण टंकी कितनी देर में खाली हो जाएगी। क्वेश्चन का रहा है एक Pipe किसी टंकी को कितना घंटे में भर सकता है, दस घंटे में भर सकता है, लेकिन दोस्तों यह Pipe अब कितना घंटे का समय लेता है, पंद्रह घंटे का समय लेता है। किसके कारण? इस होल यानी छिद्र के कारण पंद्रह घंटे का समय लेता है। तो यहाँ से दोस्तों आप निकाल सकते हैं उस टंकी की क्षमता, मतलब कैपेसिटी निकाल सकते हैं कि वह टंकी कितना लीटर पानी रख सकता है। तो इसके लिए हम लोग करते हैं इसका एलसीएम। तो पंद्रह और दस का एलसीएम आपका हो जाएगा तीस। उस टंकी की जो क्षमता है यानी कैपेसिटी है कितना है, तीस लीटर पानी रखने की क्षमता है। इस तीस लीटर क्षमता वाले टंकी को दस घंटा में भरा जाता है, मतलब एक घंटा में कितना पानी भरता होगा, तीन लीटर पानी भरता होगा। लेकिन अब दोस्तों पंद्रह घंटा में भरा जाता है, मतलब एक घंटा में दो लीटर पानी भरता है, ठीक है। पहले एक घंटा में तीन लीटर पानी भरता था, तो तब दोस्तों दस घंटा का समय लगता था तीस लीटर क्षमता वाले टंकी को भरने में। अब दोस्तों एक घंटा में दो लीटर पानी भरा जाता है, तो तब दोस्तों पंद्रह घंटा का समय लगता है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं पहले एक घंटा में तीन लीटर पानी भरा जाता था, लेकिन अब एक घंटा में दो लीटर पानी भरा जा रहा है। यहाँ पर दोस्तों आप सिंपल सी बात कर सकते हैं कि एक लीटर पानी आपका रिसर्व हो रहा है, ठीक है। छेद के कारण एक लीटर पानी खाली हो रहा है, मतलब रिसर्व हो रहा है। तब दोस्तों आपको बताना है कि टंकी अगर पूरी तरह से भरी है तो छेद के कारण कितना देर में खाली हो जाएगा। छेद दोस्तों एक घंटा में कितना पानी निकालता है, एक लीटर पानी निकालता है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं तीस लीटर क्षमता वाले टंकी को खाली करने में जब एक घंटा में एक लीटर पानी निकलता है तो इसे तीस घंटा का समय लगेगा। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर देखिए आपका बी सही हो जाएगा, तीस घंटा। सिंपल सी बात है दोस्तों, पहले तीन लीटर पानी भराता था, अब दो लीटर पानी भरा रहा है, मतलब एक लीटर पानी आपका रिस रहा है एक घंटा के अंदर। जब एक लीटर पानी का रिसर्व होता है एक घंटा में और टंकी पूरी तरह से भरी हो, क्वेश्चन पहले ही कहा जाए कि टंकी जब पूरी तरह से भरी हो तो छेद के कारण कितना देर में खाली हो जाएगा, तो एक घंटा में एक लीटर पानी निकलता है, मतलब तीस घंटा का समय लगेगा। तो ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बीस सही हो जाएगा, तीस घंटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने चौथा क्वेश्चन इसे देखिए। क्वेश्चन कहता है एक नल किसी टंकी को चार घंटे में भर सकता है, लेकिन रिसर्व के कारण टंकी को भरने में उस नल को दो घंटा अधिक समय लगता है। यदि टंकी पचास परसेंट भरी हो तो रिसर्व उसे कितनी देर में खाली कर देगा। क्वेश्चन में आपको पता है कि एक नल किसी टंकी को चार घंटे में भर सकता है, लेकिन दोस्तों यही नल जब उस टंकी में होल यानी छेद हो गया है तो दो घंटे का अधिक समय लेता है, मतलब छः घंटे का समय लेता है, ठीक है। पहले जो काम होता था चार घंटे में, अब रिसर्व यानी छेद के कारण दो घंटा का अधिक समय लगता है, मतलब छः घंटा में होता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले उस टंकी की क्षमता मतलब कैपेसिटी निकालना है कि वह कितना लीटर पानी रख सकता है। इसके लिए हम लोग इसका करते हैं एलसीएम। चार और छः का एलसीएम हो जाएगा बारह, मतलब उस टंकी की जो क्षमता है मतलब कैपेसिटी है बारह लीटर पानी रखने की क्षमता है। और इस बारह लीटर क्षमता वाली टंकी को चार घंटे में भरा जा सकता है, मतलब एक घंटे में तीन लीटर पानी भरा जाता है। लेकिन अब टंकी में रिसर्व के कारण छः घंटा का समय लगता है, मतलब एक घंटा में कितना पानी भरता है, दो लीटर पानी भरता है, ठीक है। पहले भरता था एक घंटा में तीन लीटर, अब भरा जाता है दो लीटर। आप दोस्तों यहाँ पर कह सकते हैं पहले एक घंटा में तीन लीटर पानी भरा जाता था, लेकिन अब दो लीटर पानी भरा जा रहा है, मतलब एक लीटर पानी आपका रिसर्व हो रहा है, ठीक है।
एक लीटर पानी जब आपका दोस्तों रिसर्व हो रहा है तब आपको बताना है कि टंकी पचास परसेंट भरी हो तो रिसर्व उसे कितना देर में खाली कर देगा। मतलब यह जो होल है दोस्तों जिसके कारण एक लीटर पानी निकलता है, तब दोस्तों आपको बताना है कि इस होल के कारण कितना देर में टंकी खाली हो जाएगा। कब? जब टंकी पचास परसेंट भरी हो। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं पचास परसेंट का मतलब क्या, आधा। तो टंकी की क्षमता कितना है, बारह लीटर पानी रखने की है, छः लीटर भरी है और छः लीटर खाली है। अब दोस्तों इस छः लीटर को खाली करना है और एक घंटा में कितना खाली होता है, एक लीटर खाली होता है। यहाँ पर दोस्तों आपको वन से डिवाइड कर देना है तो आपका हो जाएगा छः घंटा। इस होल के कारण छः घंटा में आधा टंकी खाली हो जाएगा। जो आधा भरा हुआ है वह दोस्तों कितना खाली हो जाएगा, छः घंटा में खाली हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, छः घंटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने पांचवा क्वेश्चन इसे देखिए। क्वेश्चन कहता है एक Pipe किसी टंकी को चार घंटे में भर सकता है, जबकि दूसरा Pipe भरी टंकी को दस घंटे में खाली कर सकता है। दोनों Pipe को एक साथ खोला गया, जब टंकी आधी खाली थी तो ज्ञात कीजिए कितने समय में टंकी पूरी भर जाएगी। क्वेश्चन में दोस्तों आपको पता है कि एक Pipe किसी टंकी को चार घंटे में भर सकता है, लेकिन दूसरा Pipe जो है दोस्तों सेकेंड Pipe, वह क्या कर सकता है, खाली कर सकता है कितना घंटे में, दस घंटा में। कब? जब टंकी पूरी तरह से भरी हो। यहाँ पर दोस्तों आप लोग सबसे पहले टंकी की क्षमता मतलब कैपेसिटी आपको निकाल लेना है कि टंकी कितना लीटर पानी रख सकता है। तो उसके लिए दोस्तों आपको इसका करना है एलसीएम। तो चार और दस का एलसीएम आपका हो जाएगा बीस। आप कह सकते हैं टंकी की जो क्षमता है बीस लीटर पानी रखने की क्षमता है। इस बीस लीटर क्षमता वाले टंकी को पहला Pipe क्या करता है दोस्तों, चार घंटे में भरता है। तो आप कह सकते हैं एक घंटा में कितना भरता होगा, पाँच लीटर पानी भरता होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको प्लस करके पाँच लिखना है। और दूसरा Pipe दस घंटा में खाली कर सकता है, तो एक घंटा में कितना पानी निकालता होगा, दो लीटर पानी निकालता होगा। पहला Pipe एक घंटा में पाँच लीटर पानी भरेगा और दूसरा Pipe एक घंटा में दो लीटर पानी निकालेगा। क्वेश्चन कहता है दोनों Pipe को एक साथ खोल देने पर, जब दोस्तों दोनों Pipe को एक साथ खोलेंगे तो क्या होगा, एक घंटा में पहला Pipe पाँच लीटर पानी भरेगा और दूसरा Pipe दो लीटर पानी निकालेगा, तब भी दोस्तों तीन लीटर पानी भरा जाएगा। ठीक है, आपको बताना है कि जब टंकी आधी खाली थी तो ज्ञात कीजिए कितने समय में टंकी पूरी भर जाएगी। मतलब दोस्तों अभी यह दस लीटर पानी रख सकता है, आधा खाली है मतलब दस लीटर पानी अभी रख सकता है। अब दोस्तों आपको यही बताना है कि कितने समय में टंकी पूरी तरह से भर जाएगी। तो दस लीटर पानी भरना है और आपको पता है कि एक घंटा में तीन लीटर पानी भरा जाता है। मतलब पहला और दूसरा Pipe एक साथ खोला गया है तो पहला Pipe पाँच लीटर पानी भरेगा और दूसरा Pipe दो लीटर पानी निकालेगा तो तीन लीटर पानी भरा जाएगा। और दस लीटर पानी आपको भरना है और तीन लीटर पानी एक घंटा में भरा जाता है तो आपको यहाँ पर तीन से डिवाइड कर देना है। ये आपका हो जाएगा तीन तिया नौ एक दस बटा तीन। आप कह सकते हैं तीन घंटा वन बटा थ्री मिनट का समय लगेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिनट में बदल देना है तो आपको हो जाएगा साठ से मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा बीस तिया साठ, मतलब तीन घंटा बीस मिनट। ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों डी सही हो जाएगा, तीन घंटा बीस मिनट। आपके सामने छठा क्वेश्चन इसे देखिए। क्वेश्चन कहता है एक नल एक टंकी को अठारह मिनट में भर सकता है, दूसरा नल उसे बारह मिनट में खाली कर सकता है। यदि टंकी पहले से तीन चौथाई भाग भरी हो तो दोनों नलों को एक साथ खोलने पर टंकी कितने मिनट में खाली हो जाएगी? क्वेश्चन में दोस्तों आपको पता है कि दो नल है, पहला नल क्या करता है, भर सकता है, मतलब अठारह मिनट में टंकी को भर सकता है, लेकिन दूसरा नल बारह मिनट में खाली कर सकता है। तब दोस्तों आपको बताना है कि टंकी का तीन चौथाई भाग पहले से भरा है, तो दोनों नलों को जब एक साथ खोला जाएगा तो बताना है टंकी कितना मिनट में खाली हो जाएगा। यहाँ पर हम कह सकते हैं पहला नल क्या करता है दोस्तों, अठारह मिनट में भर सकता है, लेकिन दूसरा नल जो है सेकेंड नल या क्या करता है, बारह मिनट में खाली कर सकता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले टंकी की क्षमता मतलब कैपेसिटी निकालना है, तो उसके लिए हम लोग इसका करते हैं एलसीएम, ठीक है। अठारह और बारह का एलसीएम आपको हो जाएगा छत्तीस, मतलब टंकी की क्षमता कैपेसिटी कितना है, छत्तीस लीटर पानी रखने की है, जिसे पहला नल क्या करता है, अठारह मिनट में भर सकता है, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा, दो लीटर पानी भरता होगा। लेकिन इसी छत्तीस लीटर क्षमता वाली टंकी को दूसरा नल बारह मिनट में क्या करता है, खाली कर सकता है, मतलब एक मिनट में तीन लीटर पानी निकालता होगा और ये भरता होगा। तो यहाँ पर प्लस कर दिए। तो यहाँ पर दोस्तों हम कह सकते हैं जब दोनों नलों को एक साथ खोला जाएगा तो एक मिनट में कितना कम होगा, दो लीटर पानी भरा जाएगा और तीन लीटर पानी निकासी होगा। तब भी दोस्तों एक लीटर पानी आपका क्या होगा, निकासी होगा। एक लीटर पानी जो निकासी होगा वह कौन सा पानी निकासी होगा, जो पहले से भरा होगा टंकी में। और क्वेश्चन आपको पहले ही कहा जाए कि पहले से तीन चौथाई भाग भरी है, मतलब इस छत्तीस लीटर क्षमता वाला जो टंकी है इसका तीन चौथाई भाग पहले से भरा है। यहाँ पर दोस्तों आपको छत्तीस का निकालना है तीन चौथाई, छत्तीस लीटर क्षमता वाला टंकी है जिसका तीन चौथाई भाग पहले से भरा है, मतलब थ्री बटा फोर भाग पहले से भरा है। ये आपका हो जाएगा नौ चौकी छत्तीस, नौ तिया सत्ताईस, मतलब सत्ताईस लीटर टंकी क्या है, भरा है। छत्तीस लीटर वाला जो टंकी है इसका सत्ताईस लीटर क्या है, टंकी भरा है। तो दोस्तों खाली कौन होगा, जो भरा रहेगा, क्योंकि जब दोनों को एक साथ खोलेंगे तो दो लीटर पानी भरा जाएगा और एक लीटर खाली होगा। तो खाली कौन होगा, एक लीटर पानी खाली होगा और सत्ताईस लीटर पानी क्या है, भरा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कि टंकी कितना मिनट में खाली हो जाएगा। तो एक मिनट में दोस्तों एक लीटर पानी खाली होता है, मतलब सत्ताईस मिनट का समय लगेगा इस सत्ताईस लीटर पानी को निकालने में। तो ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों यहाँ पर डी सही हो जाएगा, सत्ताईस मिनट, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन को देखते हैं, आप लोग इसे समझे होंगे। आपके सामने सातवां क्वेश्चन इसे देखिए। क्वेश्चन करा है एक नल एक टंकी को चौबीस मिनट में भर सकता है, दूसरा नल उसे छत्तीस मिनट में खाली कर सकता है। यदि टंकी पहले से ही एक तिहाई भाग भरी हो तो दोनों नलों को एक साथ खोलने पर टंकी कितने मिनट में भर जाएगी। क्वेश्चन में दोस्तों आपको पता है कि दो नल है, ठीक है। पहला नल इसे चौबीस मिनट में भर सकता है, लेकिन दूसरा नल इसे खाली कर सकता है कितना मिनट में, छत्तीस मिनट में। अब दोस्तों आपको यहाँ पर टंकी की क्षमता मतलब कैपेसिटी निकालना है कि टंकी कितना लीटर पानी रख सकता है। तो उसके लिए हम लोग इसका करते हैं एलसीएम। तो चौबीस और छत्तीस का एलसीएम आपका हो जाएगा बहत्तर, मतलब टंकी बहत्तर लीटर क्षमता वाला टंकी है, ठीक है। चौबीस मिनट में इसे भर सकता है, मतलब एक मिनट में तीन लीटर पानी भरता होगा। और दूसरा नल क्या करता है, खाली कर सकता है कितना मिनट में, छत्तीस मिनट में। तो एक मिनट में कितना पानी निकलता होगा, दो लीटर पानी निकलता होगा। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या होता है, एक मिनट में क्या होगा, क्वेश्चन करा है दोनों नलों को एक साथ खोलने पर। तो जब दोस्तों दोनों नलों को एक साथ खोलेंगे तो क्या होगा, तीन लीटर पानी भरा जाएगा और दो लीटर पानी खाली होगा, तो तब भी कह सकते हैं एक लीटर पानी भरा जाएगा, ठीक है। ये दोस्तों हमने निकाले एक मिनट में एक लीटर पानी भरा जाएगा, लेकिन क्वेश्चन कराए टंकी पहले से एक तिहाई भाग भरी है। इस बहत्तर लीटर क्षमता वाला जो टंकी है इसका कह रहा है एक तिहाई भाग भरी है, तो मतलब दो तिहाई भाग क्या होगा, खाली होगा। तो यहाँ पर दोस्तों दो तिहाई भाग आपको खाली वाला निकालना है, क्योंकि भरा जाएगा कौन, जो खाली होगा वही भरा जाएगा। ये आपका हो जाएगा चौबीस तिया बहत्तर, चौबीस दूना अड़तालीस। हम कह सकते हैं यह जो बहत्तर लीटर क्षमता वाला टंकी है इसका दोस्तों अड़तालीस लीटर क्या है, भाग खाली है। आपको दोस्तों इस अड़तालीस लीटर को भरना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं एक मिनट में कितना पानी भरा जाता है, एक लीटर पानी भरा जाता है और आपको अड़तालीस लीटर भरना है। क्यों? क्योंकि टंकी का एक तिहाई भाग क्या है, भरी है। तो आपको दोस्तों खाली वाला भाग भरना है, तो मतलब दो तिहाई भाग आपको भरना है किसका, तो बहत्तर लीटर क्षमता वाला टंकी है, इसका दो तिहाई भाग आपको भरना है। तो ये आपका दो तिहाई भाग कितना होगा, अड़तालीस लीटर पानी इसमें भरा जाना है। एक मिनट में एक लीटर पानी भरा जाता है और आपको भरना है अड़तालीस लीटर पानी, तो आपको कितना समय लगेगा, अड़तालीस मिनट का समय लगेगा। तो ऑप्शन नंबर आपका सी से हो जाएगा अड़तालीस मिनट। आप लोग दोस्तों इस क्वेश्चन को समझे होंगे। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने आठवां क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है पानी की एक टंकी में तीन बटा पाँच भाग पानी भरा हुआ है। पी नल उस टंकी को दस मिनट में भर सकता है, जबकि क्यू नल उसे छः मिनट में खाली कर सकता है। यदि दोनों नल खोल दिए जाए तो टंकी कितने समय में पूर्णतः खाली या भरी जा सकती है। क्वेश्चन का रहा है आपका दोस्तों, पी नल जो है यह टंकी को दस मिनट में भर सकता है, लेकिन क्यू नल क्या कर सकता है, छः मिनट में खाली कर सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग टंकी की सबसे पहले क्षमता निकालिए, तो उसके लिए हम लोग इसका करते हैं एलसीएम। तो दस और छः का एलसीएम आपका हो जाएगा तीस, मतलब टंकी की क्षमता कितना है, तीस लीटर पानी रखने की क्षमता है, जिसे पी नल दस मिनट में भर सकता है, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा, तीन लीटर पानी भरता होगा। और क्यू नल क्या करता है दोस्तों, छः मिनट में खाली कर सकता है, मतलब एक मिनट में पाँच लीटर पानी निकालता होगा। तो ये हो गया आपका खाली करने वाला और ये हो गया भरने वाला। एक मिनट में कितना काम होगा दोस्तों, तीन लीटर पानी भरा जाएगा और पाँच लीटर पानी खाली होगा। तो तब भी दोस्तों क्या होगा, दो लीटर पानी खाली होगा, ठीक है। जब इस दोनों नल को एक साथ खोलेंगे तो एक मिनट में क्या होगा, तीन लीटर पानी भरा जाएगा लेकिन पाँच लीटर पानी खाली होगा, मतलब दो लीटर पानी एक्स्ट्रा खाली होगा। दो लीटर पानी एक्स्ट्रा कौन खाली होगा, जो पहले से टंकी में भरा होगा। और क्वेश्चन आपको पहले ही कह दिया कि टंकी कितना भरी है, तीन बटा पाँच भाग पानी से भरा है, तो यही भाग खाली होगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं तीस लीटर का तीन बटा पाँच भाग भरा है, मतलब तीस का तीन बटा पाँच, तो ये आपका हो जाएगा छः पंचे तीस, छः त्रिक के अठारह। मतलब हम कह सकते हैं इस टंकी की जो क्षमता है तीस लीटर पानी रखने की, या दोस्तों अठारह लीटर क्या है, भरा हुआ है, तो खाली कौन होगा, जो भरा रहेगा। तो अठारह लीटर भरा है और अठारह लीटर क्या होगा, खाली होगा। और एक मिनट में कितना पानी खाली होता है, दो लीटर पानी खाली होता है, तो अठारह बटा आपको कर देना है टू, तो ये आपका हो जाएगा नौ। नौ मिनट का समय लगेगा इस अठारह लीटर पानी को खाली करने में। क्यों? क्योंकि एक मिनट में दो लीटर पानी खाली होता है। तो देखिए दोस्तों आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, नौ मिनट में खाली होगा। आपके सामने नौ नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है दो नल ए तथा बी अलग अलग किसी टंकी को क्रमशः पंद्रह और पच्चीस घंटे में भरते हैं। यदि उनको क्रमशः एक एक घंटे के लिए खोला जाए तो शुरुआत बी करे तो टंकी भरने में कितना समय लगेगा? क्वेश्चन में आपको पता है कि दो नल है, कौन, ए और बी। पहला नल भरता है कितना घंटा में टंकी को? पंद्रह घंटा में। लेकिन दूसरा नल जो बी है यह टंकी को भरता है पच्चीस घंटा में। तो टंकी की क्षमता दोस्तों कितना हो जाएगा? तो यहाँ पर दोस्तों आपको पंद्रह और पच्चीस का लेना है एलसीएम, तो ये आपका हो जाएगा पचहत्तर, ठीक है। टंकी की जो क्षमता है कह सकते हैं कितना है, पचहत्तर लीटर पानी रखने की क्षमता है। तो पहला नल भरता है इसे पंद्रह घंटे में, मतलब एक घंटा में कितना पानी भरता होगा? तो आपको हो जाएगा पंद्रह पच्चीस पचहत्तर, मतलब एक घंटा में पाँच लीटर पानी भरता होगा। लेकिन दोस्तों बी नल को भरने में पच्चीस घंटा का समय लेता है, मतलब एक घंटा में यह तीन लीटर पानी भरता होगा। ये दोस्तों हमने एक एक घंटा का काम निकाले किसका, ए और बी का। अब दोस्तों क्वेश्चन करा है यदि उनको क्रमशः एक एक घंटा के लिए खोला जाए, मतलब एक घंटा पहले बी को खोलना है, क्वेश्चन पहले ही कहा जाए कि शुरुआत कौन करेगा, बी करेगा। तो एक घंटा पहले बी को खोलना है, फिर उसके बाद एक घंटा के बाद किसको खोलना है, ए को खोलना है। तो यहाँ पर दोस्तों हम कह सकते हैं दो घंटा में कितना काम होगा, शुरुआत कौन करेगा काम करने का, बी करेगा। तो बी दोस्तों एक घंटा में कितना पानी भरता है, तीन लीटर पानी भरता है। तो एक घंटा में पहले बी आएगा तो तीन लीटर पानी भर देगा, फिर दोस्तों बी को बंद कर देना, उसके बाद ए आएगा। तो ए दोस्तों एक घंटा में कितना भरेगा, पाँच लीटर पानी भरेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं दो घंटा में कितना पानी भरा जाएगा, आठ लीटर पानी भरा जाएगा। लेकिन आपको भरना कितना है, पचहत्तर लीटर पानी भरना है और दो घंटा में आठ लीटर पानी भरा जाएगा। यहाँ पर अगर दोस्तों हम लोग नौ से मल्टीप्लाई कर दे तो आपका हो जाएगा नौ अट्ठे बहत्तर, ये हो जाएगा आपका नौ दूना अठारह, मतलब अठारह घंटा में कितना पानी भरा जाएगा, बहत्तर लीटर पानी भरा जाएगा। अठारह घंटा में बहत्तर लीटर पानी तो भरा गया, लेकिन दोस्तों अभी तीन लीटर पानी खाली है। तो शुरुआत दोस्तों किसने किया है, बी क्या है, तो फिर दोस्तों बी आएगा एक घंटा के लिए, ठीक है। शुरुआत क्या है, बी, तो फिर आएगा बी एक घंटा के लिए, तो आपका टोटल हो जाएगा उन्नीस घंटा। और उन्नीस घंटा में कितना पानी भरा जाएगा, बी भरता है एक घंटा में तीन लीटर, तो बहत्तर तीन आपका हो जाएगा पचहत्तर, मतलब टोटल दोस्तों आपका पचहत्तर लीटर पानी भरा जाएगा कितना घंटा में, उन्नीस घंटा में। तो यहाँ पर दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, उन्नीस घंटा, ठीक है। टंकी को भरने में करा कितना समय लगेगा, तो उन्नीस घंटा का समय लगेगा। कब, जब एक एक घंटा के लिए इसे खोला जाता है तब। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा उन्नीस घंटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आपके सामने दोस्तों दस नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है दो नल एक टंकी को क्रमशः छः मिनट तथा पंद्रह मिनट में भर सकते हैं, तीसरा नल इसे अठारह मिनट में खाली कर सकता है। पहले दो नल दो मिनट खुले रहते हैं, इसके बाद तीसरा नल भी खोल दिया जाता है। तो बताइए टंकी कितनी देर बाद भर जाएगी। क्वेश्चन में दोस्तों आपको पता है कि तीन नल है, पहला, दूसरा और तीसरा। पहला नल दोस्तों क्या है, भरने वाला है, यह दोस्तों छः मिनट में भर सकता है। दूसरा नल भी भरने वाला है, यह दोस्तों पंद्रह मिनट में टंकी को भर सकता है। लेकिन तीसरा नल क्या है, खाली करने वाला है, यह दोस्तों टंकी को कितना मिनट में खाली करता है, अठारह मिनट में खाली करता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे पहले टंकी की क्षमता मतलब कैपेसिटी निकालना है, तो उसके लिए हम लोग इसका करते हैं एलसीएम। तो छः, पंद्रह और अठारह, इसका एलसीएम आपका हो जाएगा नब्बे, मतलब टंकी की क्षमता कितना है, नब्बे लीटर पानी रखने की क्षमता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं इस नब्बे लीटर क्षमता वाला जो टंकी है इसे पहला नल भरता है छः मिनट में, मतलब एक मिनट में कितना भरता होगा पानी, पंद्रह लीटर पानी भरता होगा। और दूसरा नल भरता है पंद्रह मिनट में, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा, छः लीटर पानी भरता होगा। और तीसरा है खाली करने वाला, यह दोस्तों इस नब्बे लीटर क्षमता वाले टंकी को अठारह मिनट में क्या करता है, खाली कर देता है। मतलब एक मिनट में पाँच लीटर पानी खाली करता होगा। तो किसी भी क्वेश्चन में दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ तक तो आपको निकालना ही है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको देखिए क्वेश्चन का क्या रहा है। क्वेश्चन का रहा है पहले दो नल दो मिनट खुले रहते हैं। तो यह दो दोस्तों पहला और दूसरा नल है। यह क्वेश्चन का रहा है पहले दो मिनट के लिए खुले रहते हैं, सिर्फ यही दोनों नल, पहला और दूसरा, यह दोनों नल है भरने वाला। तो एक मिनट में कितना पानी भरेगा, तो पंद्रह छः आपका हो जाएगा इक्कीस, एक मिनट में इक्कीस लीटर पानी भरेगा। लेकिन दोस्तों दो मिनट के लिए खुला रहता है, मतलब बयालीस लीटर पानी भरा जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्वेश्चन का रहा है तीसरा नल भी खोल दिया जाता है, मतलब दो मिनट तक पहला और दूसरा नल ने बयालीस लीटर पानी भर दिया है। उसके बाद दोस्तों तीसरा नल को खोल देंगे। जब दोस्तों तीसरा नल को खोलेंगे तो एक मिनट में कितना कम होगा, यह दोनों नल इक्कीस लीटर पानी भरेगा, पहला और दूसरा मिलकर इक्कीस लीटर पानी भरेगा, लेकिन तीसरा नल क्या करेगा, पाँच लीटर पानी खाली करेगा। तो यह दोस्तों एक मिनट में कितना पानी भरा जाएगा, सोलह लीटर पानी भरा जाएगा, इक्कीस लीटर पानी भरा जाएगा, पाँच लीटर खाली होगा। तो तब भी दोस्तों सोलह लीटर पानी क्या होगा, भरा जाएगा। तब दोस्तों आपको बताना है कि टंकी कितनी देर बाद भर जाएगी। तो नब्बे लीटर क्षमता वाला टंकी है और पहला और दूसरा नल मिलकर पहले ही दो मिनट काम कर दिया है, मतलब पहला और दूसरा नल ने इसे बयालीस लीटर भर दिया है। तो नब्बे में से दोस्तों आपको बयालीस माइनस कर देना है, तो ये आपका हो जाएगा आठ, ये चार, मतलब अड़तालीस लीटर टंकी क्या अभी भी खाली है। यह जो अड़तालीस लीटर टंकी खाली है इसे ही बताना है कि कितना देर में भरा जाएगा। तो दोस्तों एक मिनट में कितना पानी भरा जाता है, सोलह लीटर पानी भरा जाता है। और आपको कितना भरना है, अड़तालीस भरना है, तो अड़तालीस बटा सोलह कर देना है, ये आपका हो जाएगा सोलह तिया अड़तालीस, मतलब इस अड़तालीस लीटर पानी को भरने में कितना समय लगेगा, तीन मिनट का समय लगेगा, क्योंकि एक मिनट में कितना पानी भरा जाता है, सोलह लीटर पानी भरा जाता है। तो अड़तालीस लीटर भरना है तो तीन मिनट का समय लगेगा। तो ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, तीन मिनट। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन को समझते हैं। आपके सामने ग्यारह नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है दो नल एक टंकी को क्रमशः चौबीस मिनट तथा अठारह मिनट में भर सकते हैं, जबकि तीसरा नल इसे नौ मिनट में खाली कर सकता है। पहले दोनों नल छः मिनट के लिए खुले रहते हैं, उसके बाद तीसरा नल भी खोल दिया जाता है। तो बताइए टंकी कितनी देर के बाद खाली हो जाएगी। पहला नल टंकी को चौबीस मिनट में भर सकता है, जबकि दूसरा नल टंकी को कितना मिनट में भरता है, अठारह मिनट में भरता है। लेकिन तीसरा नल क्या है, खाली करने वाला है। तो तीसरा नल टंकी को कितना मिनट में खाली करता है, नौ मिनट में खाली करता है। यहाँ से दोस्तों आप लोग सबसे पहले टंकी की क्षमता यानी कैपेसिटी निकाल सकते हैं। तो टंकी की क्षमता आपका हो जाएगा बहत्तर यूनिट, मतलब चौबीस, अठारह और नौ का जब एलसीएम कीजिएगा तो आपका आ जाएगा बहत्तर। इस बहत्तर लीटर क्षमता वाली टंकी को पहला नल जो है यह चौबीस मिनट में भरता है, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा, तीन लीटर पानी भरता होगा। दूसरा नल भरता है अठारह मिनट में, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा, यह चार लीटर पानी भरता होगा। और तीसरा है आपका खाली करने वाला, तो तीसरा दोस्तों नौ मिनट में खाली कर देता है। तो हम कह सकते हैं तीसरा एक मिनट में कितना पानी निकालता होगा, आठ लीटर पानी निकालता होगा।
फिर दोस्तों आपका आगे क्वेश्चन है, क्वेश्चन कर रहा है पहले दो नल छः मिनट के लिए खुले रहता है। पहला नल एक बार में तीन लीटर पानी भरता है और दूसरा नल चार लीटर पानी भरता है। दोनों नल दोस्तों एक मिनट में कितना पानी भरता है? सात लीटर पानी भरता है। लेकिन दोस्तों छः मिनट के लिए इसे खोलना है तो आप यहाँ पर छः से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपका हो जाएगा बयालीस लीटर। जब दोनों नल को छः मिनट के लिए खोलेंगे तो बयालीस लीटर पानी भर देगा। फिर दोस्तों आगे क्वेश्चन करा है, इसके बाद तीसरा नल भी खोल दिया जाता है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं एक मिनट में कितना काम होगा। यह दोनों नल क्या करेगा? सात लीटर पानी भरेगा, लेकिन तीसरा नल क्या करेगा? आठ लीटर पानी खाली करेगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप एक लीटर पानी एक्स्ट्रा क्या हो रहा है? खाली हो रहा है। यहाँ पर दोस्तों हम देख रहे हैं कि पहला और दूसरा नल मिलकर सात लीटर पानी भरता है, लेकिन तीसरा नल क्या करता है? आठ लीटर पानी खाली करता है, मतलब एक लीटर पानी एक्स्ट्रा खाली करता है। यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं एक लीटर जो एक्स्ट्रा पानी खाली हो रहा है टंकी से, वह कौन होगा? जो टंकी में पहले से भरा होगा। तो टंकी में दोस्तों पहले से कितना पानी भरा है? बयालीस लीटर पानी भरा है, क्योंकि पहला और दूसरा नल मिलकर पहले ही छः मिनट कम कर दिया है, मतलब बयालीस लीटर पानी भर दिया है। यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं इस बयालीस लीटर पानी को खाली होने में कितना समय लगेगा? एक मिनट में एक लीटर पानी खाली होता है, मतलब बयालीस मिनट का समय लगेगा। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक मिनट में कितना पानी खाली होता है? एक लीटर पानी खाली होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा, बयालीस मिनट। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने बारह नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है दो नल एक टंकी को क्रमशः तीस मिनट तथा चौबीस मिनट में भर सकते हैं। तीसरा नल इसे बारह मिनट में खाली कर सकता है। पहले दोनों नल छः मिनट खुले रहते हैं, इसके बाद तीसरा नल भी खोल दिया जाता है। तो बताइए टंकी कितनी देर के बाद खाली हो जाएगी। क्वेश्चन कर रहा है पहला नल टंकी को कितना मिनट में भरता है? तीस मिनट में भरता है। लेकिन दूसरा नल टंकी को कितना मिनट में भरता है? चौबीस मिनट में भरता है। और तीसरा नल आपका है खाली करने वाला, तीसरा नल टंकी को बारह मिनट में खाली कर सकता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं टंकी की क्षमता कितना होगा? तीस, चौबीस और बारह का लेना एलसीएम। तो तीस, चौबीस और बारह के एलसीएम आपका हो जाएगा एक सौ बीस। तो टंकी की क्षमता कितना है? एक सौ बीस लीटर पानी रखने की क्षमता है, जिसे पहला नल तीस मिनट में भरता है, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा? चार लीटर पानी भरता होगा। दूसरा नल इसे चौबीस मिनट में भरता है, मतलब एक मिनट में पाँच लीटर पानी भरता होगा। लेकिन दोस्तों तीसरा नल क्या है? खाली करने वाला है। तो यह दोस्तों बारह मिनट में इसे खाली कर सकता है। तो यह दोस्तों कितना खाली करता होगा एक मिनट में? दस लीटर पानी खाली करता होगा। ये दोस्तों आपका हो गया खाली करने वाला, ठीक है। ये दोस्तों हमने तीनों नल की एक एक मिनट का काम निकाले। अब देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है। क्वेश्चन कर रहा है पहले दो नल छः मिनट के लिए खुले रहते हैं, तो एक नल भरता है चार लीटर पानी और दूसरा भरता है पाँच लीटर पानी। तो एक मिनट में कितना पानी भरेगा? नौ लीटर पानी भरेगा। लेकिन क्वेश्चन करा है छः मिनट के लिए, तो छः से इसे मल्टीप्लाई कर देना है, ये आपका हो जाएगा नौ छः के चौवन, मतलब यह दोनों नल छः मिनट में कितना पानी भर देगा? चौवन लीटर पानी भर देगा। अब क्वेश्चन करता है उसके बाद तीसरा नल भी खोल दिया जाता है। एक मिनट में दोस्तों कितना काम होगा? पहला और दूसरा नल मिलकर क्या करेगा?
नौ लीटर पानी भरेगा, लेकिन तीसरा नल क्या करेगा, दस लीटर पानी निकालेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं नौ लीटर पानी भरा जाएगा और दस लीटर पानी निकासी होगा। तो एक लीटर पानी दोस्तों एक्स्ट्रा क्या होगा, निकासी होगा। तीनों Pipe को खोलने के बाद एक लीटर पानी एक्स्ट्रा निकासी हो रहा है। तो एक लीटर पानी दोस्तों एक्स्ट्रा निकासी कौन होगा, जो पहले से भरा रहेगा। पहले से टंकी कितना भरा है दोस्तों, चौवन लीटर टंकी भरा है और एक लीटर पानी एक्स्ट्रा निकासी हो रहा है। यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं क्वेश्चन करा है कितनी देर के बाद खाली हो जाएगी। एक लीटर पानी एक्स्ट्रा निकासी हो रहा है एक मिनट में, मतलब इसे दोस्तों खाली होने में चौवन लीटर पानी को कितना समय लगेगा, चौवन मिनट का समय लगेगा। तो ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने तेरह नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन करा है Pipe पी तथा क्यू एक टंकी को क्रमशः बारह मिनट तथा बीस मिनट में भरते हैं। यदि दोनों Pipe खोल दिया जाए तो पी को एक्स मिनट के बाद बंद कर दिया जाए तो, तो टंकी पूर्णतः दस मिनट में भर जाती है। एक्स का मान बताइए। क्वेश्चन में आपको पता है पी Pipe जो है टंकी को बारह मिनट में भरता है, लेकिन क्यू Pipe टंकी को बीस मिनट में भरता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं टंकी की क्षमता कितना होगा, बारह और बीस का लेना है एलसीएम, तो बारह और बीस का एलसीएम आपका हो जाएगा साठ। मतलब टंकी की क्षमता कितना है, साठ लीटर पानी रखने की क्षमता है। इस साठ लीटर क्षमता वाली टंकी को पी भरता है बारह मिनट में, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा, पाँच लीटर पानी भरता होगा। और क्यू भरता है बीस मिनट में, मतलब एक मिनट में क्यू कितना पानी भरता है, तीन लीटर पानी भरता है। तो ये दोस्तों आपने पी और क्यू की एक मिनट की काम निकाले। अब देखिए क्वेश्चन कहता है कि पी को एक्स मिनट के बाद बंद कर दिया जाता है तो टंकी पूर्णतः दस मिनट में भर जाती है, क्योंकि टंकी को पूर्णतः भरने में दस मिनट का समय लगा है, मतलब क्यू ने दोस्तों दस मिनट तक काम किया होगा। तो क्यू दोस्तों एक मिनट में कितना पानी भरता है, तीन लीटर पानी भरता है और दस मिनट तक इसने काम किया होगा, क्योंकि आपने किसे बंद किए हैं, पी को बंद किए हैं, कितनी मिनट के बाद, एक्स मिनट के बाद, और टंकी को भरने में पूर्णतः दस मिनट का समय लगा है। क्यू ने शुरू से अंत तक काम किया है, मतलब क्यू ने दस मिनट तक काम किया है। क्यू आपका एक मिनट में तीन लीटर पानी भरता है तो दस मिनट में तीस लीटर पानी भर देगा। यहाँ पर दोस्तों आप कह सकते हैं यह जो साठ लीटर क्षमता वाला टंकी है इसमें तीस लीटर पानी भरा गया है। अब दोस्तों खाली कितना है, मात्र तीस लीटर ही खाली है, क्योंकि क्यू का तो काम हमने निकाल लिया कि दस मिनट में इसमें कितना काम क्या होगा, तीस लीटर पानी भरा होगा। काम हुआ है पूरा दस मिनट, तो दस मिनट में क्यू ने कितना काम किया होगा, तीस लीटर पानी भरा होगा। जो काम रेस्ट बाकी है उसे कौन करेगा, पी करेगा। तो इस तीस लीटर पानी को कौन भरेगा, पी भरेगा। पी भरता है एक मिनट में पाँच लीटर पानी, तो इसे तीस लीटर पानी भरने में छः मिनट का समय लगेगा। तो हम कह सकते हैं पी छः मिनट में इस तीस लीटर पानी को भर देगा। क्वेश्चन दोस्तों आपसे कह रहा है कि पी को एक्स मिनट के बाद बंद कर दिया जाए, मतलब वह कहने का दोस्तों पी को अगर छः मिनट के बाद बंद कर दिया जाए तो यह अपना काम पूरा कर देगा छः मिनट तक में, ठीक है। पी इस तीस लीटर पानी को छः मिनट में भरता है, मतलब पी छः मिनट में अपना काम पूरा कर देता है। तो यही क्वेश्चन करा है कि पी को एक्स मिनट के बाद बंद कर दिया जाए, तो पी को जब दोस्तों छः मिनट के बाद बंद कर देंगे तो अपना काम क्या करेगा, पूरा कर लेगा। तो चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन को देखते हैं।
आपके सामने दोस्तों अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन करें दो Pipe एक टंकी को क्रमशः तीस मिनट तथा चालीस मिनट में भर सकते हैं। दोनों पाइपों को एक साथ चालू किया जाता है। यदि टंकी को चौबीस मिनट में भरना हो तो दूसरे Pipe को कब बंद करना चाहिए? क्वेश्चन करा है दोस्तों, पहला Pipe टंकी को तीस मिनट में भरता है, लेकिन दूसरा Pipe जो है यह टंकी को कितना मिनट में भरता है? चालीस मिनट में भरता है। तो यहाँ से हम लोग टंकी की क्षमता मतलब कैपेसिटी निकाल सकते हैं। तो चालीस और तीस कैल्शियम आपका हो जाएगा एक सौ बीस, मतलब टंकी की क्षमता कितना है? एक सौ बीस लीटर पानी रखने की क्षमता है। पहला Pipe दोस्तों इस एक सौ बीस लीटर क्षमता वाले टंकी को तीस मिनट में भरता है, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा? चार लीटर पानी भरता होगा। और दूसरा Pipe इसे चालीस मिनट में भरता है, मतलब एक मिनट में कितना पानी भरता होगा? तीन लीटर पानी भरता होगा। ये दोस्तों हमने पहला और दूसरा Pipe का एक मिनट का काम निकाले, एक मिनट में कौन कितना काम करता है। अब देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है। क्वेश्चन कर रहा है यदि टंकी को चौबीस मिनट में भरना हो तो दूसरे Pipe को कब बंद करना चाहिए। दूसरा Pipe को बंद करने की बात हुई है, मतलब पहला Pipe ने शुरू से लेकर लास्ट तक काम किया होगा। आप कह सकते हैं पहला Pipe चौबीस मिनट तक काम किया होगा, एक मिनट में चार लीटर पानी भरता है और चौबीस मिनट तक इसने काम किया। इसने दोस्तों कितना पानी भर दिया? ये हो जाएगा सोलह चार दो आठ एक नौ। एक सौ बीस लीटर क्षमता वाला टंकी है, जिसमें दोस्तों पहला Pipe के द्वारा कितना पानी भरा गया है? छियानवे लीटर पानी भरा गया है। तो यहाँ से दोस्तों आपको छियानवे माइनस कर लेना है, मतलब आपको निकाल लेना है कि अभी भी टंकी कितना खाली है। ये आपका हो जाएगा चार, ये हो जाएगा टू, मतलब अभी भी चौबीस लीटर टंकी क्या है? खाली है। तो यह जो दोस्तों हमारा चौबीस लीटर टंकी खाली है, अब इसे कौन भरेगा? दूसरा Pipe भरेगा, क्योंकि पहला Pipe ने चौबीस मिनट तक काम करके छियानवे लीटर पानी भर दिया है। तो अब दोस्तों कितना बाकी है? चौबीस लीटर बाकी है। तो अब इसे कौन भरेगा? दूसरा Pipe भरेगा। तो दूसरा Pipe एक मिनट पे तीन लीटर पानी भरता है और आपको भरना है चौबीस लीटर पानी, तो आपका हो जाएगा तीन अट्ठा चौबीस मतलब आठ मिनट। तो आप कह सकते हैं दूसरा Pipe को इस चौबीस लीटर पानी को भरने में कितना समय लगेगा? आठ मिनट का समय लगेगा। क्वेश्चन दोस्तों आपसे यही कह रहा है कि दूसरा Pipe को कब बंद करना चाहिए। तो दूसरा Pipe को दोस्तों आठ मिनट के बाद बंद कर देना चाहिए। तब दोस्तों यह क्या करेगा? अपना काम पूरा कर देगा, मतलब चौबीस लीटर पानी को भर देगा। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पर आपका डी सही हो जाएगा आठ मिनट। चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं। आपके सामने अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन कर रहा है पानी का एक ड्रम तीन बटा चार भाग भरा हुआ है, जब पैंतीस लीटर पानी इसमें से निकाला जाता है तो यह ड्रम दो बटा पाँच भाग भरा रहता है। ड्रम की कुल क्षमता कितनी लीटर है? पानी का एक ड्रम दोस्तों तीन बटा चार भाग भरा हुआ है, जब इसमें से पैंतीस लीटर पानी निकाला जाता है तो यह दो बटा पाँच भाग भरा रहता है। तो यहाँ से आप कह सकते हैं तीन बटा चार माइनस दो बटा पाँच इक्वल टू आपका हो जाएगा पैंतीस। यहाँ से दोस्तों एलसीएम आ जाएगा बीस, चार पंच बीस पाँच, पाँच तिया पंद्रह, माइनस हो जाएगा पंचों बीस चार, चार दूना आठ इक्वल टू पैंतीस। यहाँ से दोस्तों आपका आ जाएगा सेवन बटा बीस इक्वल टू पैंतीस। यहाँ से दोस्तों आप वन बराबर कह सकते हैं, ये आपका हो जाएगा पैंतीस मल्टीपल है बीस।
बट्टा में आपका हो जाएगा सेवन, सात पंच पैंतीस पाँच, पाँच को बीस से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो वन का मान आपका आ जाएगा बीस पंच सौ यानी एक सौ। और यह वन दोस्तों टंकी की पूरी क्षमता को दिखाएगा। मतलब दोस्तों हंड्रेड परसेंट का वैल्यू क्या होता है, वन होता है। कोई भी चीज़ अपने आप में क्या होती है, हंड्रेड परसेंट होती है, और वन आपका दिखाएगा पूरी मात्रा को। तो मतलब ड्रम की कुल क्षमता आप कह सकते हैं कितना है, एक सौ लीटर पानी रखने की क्षमता है, क्योंकि हम लोग जानते हैं हंड्रेड परसेंट का वैल्यू क्या होता है, वन होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका दोस्तों डी सही हो जाएगा, एक सौ लीटर। ड्रम की कुल क्षमता दोस्तों आपका आ गया एक सौ लीटर, ठीक है, एक सौ लीटर पानी इस ड्रम में रखा जाएगा। यह दोस्तों आप लोग का नल और टंकी से लास्ट क्वेश्चन था इस क्लास का। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगर दोस्तों आप लोग को यह क्लास समझ में आया है तब दोस्तों आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए, इससे आप लोग को हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, एक भी क्लास मिस नहीं होगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।